Hi friends, welcome to my today's video. आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की वीडियो में। आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ प्रतिशत, यानी जिसे हम इंग्लिश में परसेंटेज कहते हैं, उसे निकालने का तरीका। सो ये जो प्रतिशत होती है ये कैसे निकाली जाती है? सो, कोई भी नंबर की एक स्पेसिफिक परसेंटेज निकालने के लिए प्रतिशत यूज़ होती है। सो ये जैसे 25 परसेंट है तो इसे हम हिंदी में कहते हैं 25 प्रतिशत। सो हिंदी में आज मैं आप सभी को फुल अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ। जो बिगिनर्स है, जो छोटे बच्चे हैं, उनको भी ये आसानी से समझ आ सकता है। सो, अब प्रतिशत निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि का का मतलब जानेंगे। का जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं ऑफ। सो इंग्लिश में हम इसे क्या कहते हैं? ऑफ, जो मैंने आप सभी को बता दिया है। और इसका मतलब होता है मैथ्स में मल्टीप्लाई। इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई। सो क्या करना है आपने, 120 जो है उसको ऐसे लिख लिया। अब उसको का की जगह पर क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई। अब 25 परसेंटेज। सो अब सीधा मल्टीप्लाई नहीं करना है, पहले ही मैं आप सभी को बता देता हूँ। सो हमने क्या करना है वो आप सभी को मैं बताता हूँ। आप एक वर्क करते हो, उसमें क्या होता है कि अगर आपने एक वर्क का one over four work complete कर लिया, यानी एक चौथाई कंप्लीट कर लिया, सो आपका वो 25% वर्क कंप्लीट हो जाता है। आपको गेम लोड कर रहे हो उसमें 70% लोड हो जाता है। सो यहाँ पर क्या होता है, 100 में से वो 70% होता है, 100 में से वो 25% होता है। सो यहाँ पर भी हमने वैसे ही करना है, 120 यहीं पर ही रहेगा और 25 जो था उसकी परसेंटेज हटकर नीचे 100 आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर मल्टीप्लाई करना बहुत इजी होता है। अगर यहाँ पर ज़ीरो है सो इस ज़ीरो को दूसरे ज़ीरो के साथ काट दिया हमने और ये दोनों कट सकते हैं, 25 और 10 5 के टेबल के ऊपर, ऊपर चला जाएगा 5, यहाँ पर आ जाएगा 2, 2 को 12 के साथ काट दिया 6, 6 इंटू फाइव कितना होता है 30। सो इसका आंसर क्या आएगा 30, 30 is answer. Next move to next question. So next है 30 का 5%। सो 30 का 5% हमने ये पता करना है। सबसे पहले हम 30 वैसे ही लिख देंगे, का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, जो कि मैंने लास्ट क्वेश्चन में समझा दिया था। अब 5 परसेंटेज। सो क्या करना है अपने, टोटल 100 होता है, so thirty into five over hundred. Zero और ज़ीरो कट सकती है, 5 और 10 भी कट सकते हैं 5 के टेबल पर। सो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री ओवर टू।
थ्री ओवर टू को अगर हम डिवाइड कर कर देखें तो वो कितना आता होता है? वन पॉइंट फाइव सो इसका आंसर है वन पॉइंट फाइव थर्टी का फाइव परसेंट है वन पॉइंट फाइव सो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो आगे क्या है? टू हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट सो हम टू हंड्रेड वैसे ही लिख लेंगे। अब हमें परसेंट डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने आप सभी को बता दिया है कि क्या होता है ट्वेंटी ओवर हंड्रेड हम लिख लेते हैं। सो लिख लिया। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा? ज़ीरो और ज़ीरो, ये दोनों इस, इसकी ज़ीरो के साथ कट जाएगी। एंड टू इंटू ट्वेंटी कितना होता है? फोर ज़ीरो फोर्टी। सो इसका आंसर है फोर्टी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप जो मेरा चैनल देख रहे हो उसके ऊपर मैथ से रिलेटेड कई सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आप सभी के लेकर आ सक, लेकर आता हूँ और लेकर आऊँगा भी। सो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। और साथ में ऐसे ही कई टॉपिक्स होते हैं जो छोटे बच्चों को नहीं आते और कई बच्चे जिनको इसकी इंट्रोडक्शन भी नहीं पता होती लेकिन वो बड़ी क्लासेस में होते हैं, उनको भी ये ज़रूर हेल्प करेंगे। सो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना एंड वीडियो को कर देना लाइक। सो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है हंड्रेड का twenty five percent. So hundred into क्या करेंगे हम? Twenty five over hundred. So अब परसेंटेज हमें डालने की ज़रूरत नहीं है। कहीं तो हम पहले वाले क्वेश्चन में क्या करते थे, परसेंटेज डालकर अगले क्वेश्चन में ओवर हंड्रेड करते थे, लेकिन अब पहले हमें पता चल चुका है। सो, हम क्या करेंगे, हंड्रेड को हंड्रेड के साथ कट कर दिया, कितना बचा? Twenty five. So twenty five is our answer. Twenty five ही है हमारा आंसर। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सो, अब हम आ चुके हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि उम्मीद है मेरी तरफ से कि आपको आज की वीडियो से हेल्प हुई होगी और आप कर सकते हैं मेरी इस वीडियो को लाइक अगर आप सभी को ये सब कुछ समझ आ गया जो आज मैंने आप सभी को समझाया है। उसके साथ मेरे चैनल की रीच आगे जाएगी और आपके जैसे और स्टूडेंट्स को मदद मिल सकेगी। सो, अब हम चलते हैं आगे। सिक्सटी का thirty percent. So sixty into हम क्या करते हैं अब थर्टी परसेंट नहीं, अब थर्टी ओवर हंड्रेड लगा लेते हैं। मैंने क्या बताया था कि अब क्या करेंगे, ज़ीरो एक तो सिक्सटी वाले के साथ कट कर देंगे, एक ज़ीरो कर देंगे ऊपर वाले के साथ। जी अगर यहाँ पर कोई नंबर हो उसके साथ, इसके नीचे कोई नंबर हो उसके साथ हम कट नहीं कर सकते। वो भी मैं आपसे को बताऊंगा, यानी कर कर ही दिखाऊंगा मेरे चैनल के ऊपर। सब वन की कोई वैल्यू नहीं है, ऊपर नीचे अगर वन होता है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती, जैसे कि हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था। सो सिक्सटीन टू थ्री कितना होता है, एटीन। सो क्या आ जाएगा इसका आंसर, एटीन ही है इसका आंसर। एटीन ओवर वन भी लगा देंगे तो वो, वो भी एटीन होगा, क्योंकि एटीन डिवाइड बाय वन कितना होता है, एटीन। सो अगर यहाँ पर भी कोई नंबर हो सो उसके साथ हंड्रेड नहीं कट हो सकता और ये ये और ये कट हो सकता है। ओके सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं आप सभी को मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक्स। अगर आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई तो आप कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक। Thank you for watching.